इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। वेनीज XR 37.5 कैपसूल का इस्तेमाल डिप्रेशन और एंग्जाइटी डिसॉडर में किया जाता है। यह मस्तिश्क में एंग्जाइटी के लक्षनों जैसे कि चिर्चिडापन, बैचेनी, एकाग्रता में कमी, ठकान, पसीना आना, हिरदे गती बढ़ना और अवांचित विचार आना या दिमाग में बाते घूमते रहना आदी का कारण बनने वाले केमिकल्स में बदलाव करता ह वेनीज एकसार 37.5 कैपसूल को भोजन के साथ लेना चाहिए ब्लड में दवा के समान स्थर को बनाए रखने के लिए इसे प्रती दिन एक निश्चित समय पर लेने की सलाह दी जाती है अगर आप किसी भी खुराक को लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले ले बहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़े और इलाज का कोस पूरा खत्म करें इस दवा का सेवन अचानक बंद नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि इससे आपके लक्षन और अधिक खराब हो सकते हैं इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, अनिद्रा, यानि की नींद में कठिनाई, भूक में कमी, चिंता, कब्ज, ज्यादा पसीना निकलना और यौन रोग शामिल हैं इससे चकर और नींद आने की समस्या हो सकती है इसलिए गाड़ी चलाना या ऐसा कोई काम न करें जिसमें बहुत ध्यान या एकागरता की जरूरत हो जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आप पर कैसा असर डालती है हाला की यह side effect अस्थाई होते हैं और आमतोर पर कुछ समय में अपने आप ठीक हो जाते हैं अगर यह कम नहीं होते हैं या आपको परिशान करते हैं तो क्रिपया अपने डॉक्टर से परामर्ष लें यदि आपको kidney, हिरदय, liver की कोई समस्या है या दोरे यानी की epilepsy या fit का इतिहास है तो venis xr 37.5 capsule लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करें अगर आपके mood या व्यवहार में कोई असामाने बदलाव होता है आपमें नए या बिगरते जा रहे अवसाद या आत्मगती विचार आने के लक्षन दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद